ENT specialist, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर पंकज, शुरुआत आपके साथ कर लेते हैं। तो क्या होता है कानों का ये संक्रमण जो इतना ज्यादा कई बार गंभीर हो जाता है?
कान का संक्रमण जो है जनरली हम देखते हैं कि बच्चों में इनिशियल जब बच्चे छोटे होते हैं उनमें ज़्यादा देखा जाता है, क्योंकि उसका जो रीज़न है उनके कान और नाक के बीच में जो एक ट्यूब होता है जिसको हम लोग इंस्टीट्यूशन ट्यूब बोलते हैं। अगर छोटे बच्चे को अगर upper respiratory tract infection like जुकाम हो जाना, खांसी हो जाना, नाक से पानी आना, छींक आना, बुखार आना, ऐसे अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में कान के पीछे जो नाक से बलगम होती है हमारे जो है मध्य भाग में, जो कान के मध्य भाग में जाके जमा हो जाता है, जिसके कारण क्या है कि बच्चों में देखा जाता है कि बच्चा कान का दर्द बताता है। छोटे बच्चे में बहुत दिक्कत होती है उसको डायग्नोसिस करना भी, क्योंकि पेरेंट्स को समझ में नहीं आता कि बच्चा रो क्यों रहा है। वो बार बार अपने हाथ कान के ऊपर हाथ फेरता रहता है और फिर जनरली फिर वो ENT expert के पास आते हैं तो पता चलता है कि उनके कान का जो हमारा जो ड्रम होता है जिसे हम टिम्पैनिक मेम्ब्रेन होता है, वो पूरा बल्ज हो जाता है। और उसके कारण कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि प्रेशर इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कान के मिडिल ईयर में कि हमारे टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को, जो कान का पर्दा होता है, उसको भी नुकसान कर देता है। और इतना प्रेशर होने के कारण अगर सही समय पर अगर उपचार नहीं कराया जाए उसका, तो वो डैमेज करके जो अंदर का जो फ्लूइड होता है वो हमारे जो कैनाल होते हैं, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल बोलते हैं, उसके थ्रू बाहर आ जाता है। तो ऐसे स्थिति में आपको तुरंत अपने ENT doctor से मिलना चाहिए। जो इमीडिएटली उपचार है वो आपको कराना चाहिए, नहीं तो आपके कान के पर्दों पे भी ये असर पड़ सकता है।
जी
कभी-कभी बच्चे को सुनाई भी नहीं पड़ता है, जो कि मिडिल एज के बच्चे होते हैं, तो उस कंडीशन में भी आपको ENT checkup कराना चाहिए। समय रहते अगर आप इस चीज़ का उपचार कराते हैं तो अपने कान की हिफाजत आप कर सकते हैं, नहीं तो आपका टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, कान का पर्दा जो है वो रप्चर हो सकता है।
जी, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं, आशा है हमारे साथ गुड़गांव से। बहुत बहुत स्वागत है आपका, सवाल पूछिए अपना। जी आशा जी, अपना सवाल पूछिए।
हाँ हाँ जी। हाँ सर।
मैम आपकी आवाज नहीं आ रही हम तक, अपना सवाल दोहराइए प्लीज।
सर मेरे कान, हाँ मैम, ये जो मेरा कान है इसमें भारीपन रहता है।
जी, कानों में भारीपन रहता है।
भारीपन मैम।
जी जी जी, हम सुन पा रहे हैं आपको, बोलिए।
हेलो मैम, जो ये कान है मेरा, जुकाम हुआ था पहले और उसके बाद में भारीपन आ रहा है कान में और कभी कभी दर्द हो रहा है।
जी डॉक्टर शुभी, माफ कीजिएगा डॉक्टर आशिमा प्लीज।
कान में भारीपन के काफ़ी कारण होते हैं। कई बार बाहरी वाले कान में हमारा वैक्स यानी कि कान का मैल जम जाता है, उसकी वजह से कान भारी हो जाता है। आजकल बारिशों का मौसम है, fungal इन्फेक्शन होना जिसको हम otomycosis कहते हैं वो भी बहुत कॉमन है। और जैसे कि आप कह रहे हैं ज़ुकाम के बाद कान भारी होना, मोस्ट कॉमनली कान के पर्दे के पीछे हमारा एक म्यूकस जम जाता है पानी जैसा, उसको ग्लू ईयर कहते हैं, कई बार उस वजह से होता है। जो यूस्टेशियन ट्यूब जैसे कि पहले बताया गया नाक और कान के बीच की ट्यूब होती है, कई बार वो ब्लॉक हो जाती है और कान में पानी भर जाता है। उसका ट्रीटमेंट दवाइयों से हो सकता है। आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार उसको चेक करवा लें ताकि आपकी सही दवाई चल सके और उसका सही उपचार हो सके।
जी डॉक्टर पंकज जी, आजकल बहुत कॉमन कंडीशन देखी जा रही है कि अक्सर लोगों को जुकाम होता है और जुकाम के बाद जब आप देखते हैं कुछ दिन बाद तो आपके कान में पस आ जाता है, दिक्कत शुरू हो जाती है। अगर आप एक्सपर्ट को कांटेक्ट करते हैं बोलते हैं जुकाम हुआ था, तो क्या ये अभी रीसेंट सिनेरियो में ऐसा शुरू हुआ है या कुछ खास लोग हैं जिन पर ऐसा असर पड़ता है कि जुकाम के बाद कानों में दिक्कत हो जाती है? क्या बताएंगे इस विषय में?
इसमें दो क्वेश्चन आपने इसमें पूछा है।
जी।
एक तो ऐसे पेशेंट होते हैं जिनके ऑलरेडी कान के पर्दे में छेद पहले से बना हुआ है, जिसको हम लोग क्रॉनिक ओटाइटिस मीडिया बोलते हैं, जिसमें कि कान के पर्दे पहले से डैमेज होते हैं।
हम्म हम्म
ऐसे जो पेशेंट होते हैं जो इलाज नहीं कराते हैं लॉन्ग लॉन्ग टर्म टाइम से, काफ़ी टाइम से इलाज प्रॉपर तरीके से नहीं कराते हैं, ऑपरेशन नहीं कराते हैं, तो जैसे ही सर्दी जुकाम या अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन जैसे ही उनको होगा तो कान के जो नाक का जो म्यूकस है वो इंस्टीट्यूशन ट्यूब से होते हुए जो हमारे जो ड्रेनेज सिस्टम है, जो कि आपका टिम्पेनिक मेम्ब्रेन नहीं रहने के कारण वो मवाद, जो कि हिंदी भाषा में अगर बोले तो ईयर डिस्चार्ज और मवाद बोलते हैं, येलोइश, किसी का येलोइश, किसी का म्यूकोइड टाइप का डिस्चार्ज, किसी को ग्रीनिश टाइप का डिस्चार्ज, डिपेंड्स अपॉन डिजीज़ क्या है।
हम्म
तो एक तो ये कंडीशन होता है जिनको पहले से बीमारी है और थोड़ा भी उनको अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन या छींक आना, नाक से पानी आना, उनको पस आना शुरू हो जाता है।
हम्म
दूसरा कंडीशन जो हम बता रहे हैं जिसमें कि आपको जो है नाक का बंद हो जाना, नाक से छींक आना, नाक से पानी आना और क्या कहते हैं इस अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होना, उसमें जो इन्फेक्शन जो है वो आपको इंस्टीट्यूशन ट्यूब के थ्रू जाके आपके मिडिल ईयर में मध्य भाग में जाके जो जमा होता है, जो तरल पदार्थ जो ग्लू ईयर बोलते हैं, वो समटाइम इतना ज़्यादा प्रेशर बनता है कि वो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन को रप्चर करके पहले म्यूकस म्यूकोइड नेचर का होता है, फिर उसमें पस बनना शुरू हो जाता है।
जी
तो इस दोनों कंडीशन में क्या है कि आपको इमीडिएटली ENT surgeon से सलाह लेना चाहिए और दोनों का उपचार संभव है।
जी, हमारे साथ एक और एक्सपर्ट जुड़ गए, उनका भी स्वागत कर लेते हैं। डॉक्टर दिव्या हमारे साथ जुड़ गई है, एनटी एक्सपर्ट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इस बीच एक कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी, एक डॉक्टर शुभी त्यागी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, माफ कीजिएगा। और इसके अलावा हमारे साथ एक कॉलर भी जुड़ चुके हैं, रामगोपाल। रामगोपाल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, सवाल पूछिए अपना।
जो कान में छिद्र है तो वो उसमें जब भी नहाते हैं तो पानी घुस जाता है, तो उसके लिए क्या किया जाए? कहाँ पे कुछ ऑपरेशन होगा या नहीं होगा, कैसे? मतलब जब भी कुछ बारिश होती है, जब भी पानी में जाते हैं तो कान में पानी घुसने के कारण चक्कर आ जाते हैं और बिल्कुल अनबैलेंस हो जाते हैं। डुबकी लगाते हैं कहीं भी, जैसे मान लो स्विमिंग पूल में या कहीं भी।
जी डॉक्टर शुभी, अगर आप हमें सुन पा रही हो तो जवाब दीजिए सवाल का।
तो हेलो।
डॉक्टर शुभी, आप सुन पा रही हैं? चलिए डॉक्टर शुभी से जुड़ने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर आशिमा प्लीज।
जी।
ये एक काफ़ी कॉमन बीमारी है, काफ़ी सामान्य है ये। कई बार मरीज़ों को अगर डुबकी लगाने से या कान में पानी जाने से नहाते वक्त या तैराकी के वक्त चक्कर आए तो ये एक गंभीर समस्या मानी जाती है। इसका उपचार ज़रूर संभव है, एक बार इसका चेक होना ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, अगर हमारे कान का जो पर्दा है, जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है, अगर वो फटा हुआ हो तो पानी जो है हमारे मध्य कान में जा सकता है। मध्य कान में जाने की वजह से थोड़ा सा बॉडी का संतुलन वो बैलेंस ख़राब हो जाता है, जिस वजह से चक्कर भी आते हैं। ये एक सीरियस बीमारी मानी जाती है। अगर अंदरूनी कान में भी कोई दिक्कत है, उसमें कोई इन्फेक्शन हो सकता है, वो इन्फेक्शन हमारे सीधा ब्रेन तक जा सकता है, हमारे मस्तिष्क तक जा सकता है। तो इस चीज़ के लिए प्रॉपर उपचार संभव है और ज़रूरी भी है। दूसरा आपका सवाल था कि ऑपरेशन ज़रूरी है कि नहीं, वो आपको एक बार चेकअप करके देखकर ही ENT surgeon सही सलाह दे पाएंगे।
एक जनरल प्रिकॉशन और भी रख सकते हैं, जैसा कि आप जब ये जो आप बोलते हैं डुबकी लगाते हैं, ये तो बिल्कुल ही आप अवॉइड किया कीजिए।
जी।
और दूसरी एक चीज़ है कि जब भी आप जनरल आप नहाते भी हैं तो आप एक कॉटन में कुछ भी कोकोनट ऑयल या वैसलीन उसको मॉप करके आप पैक करके नहाइए और नहाने के बाद उस कॉटन को फेंक दीजिए। क्या क्योंकि अगर आप सूखा कॉटन लगाएंगे तो वो पानी और ऑब्जर्व करेगा, उससे नुकसान होगा। इसीलिए आप अपने जहाँ पे भी नहाते हैं रुई में आप नारियल का तेल या वैसलीन पैक करके ईयर को अच्छी तरीके से टाइट पैक कर लीजिए, जिससे कि आपके कान में पानी ना जाए। और इसी बीच में आपको ऑपरेशन भी कराना चाहिए, क्योंकि जितना आप डिले करेंगे इसका कॉम्प्लिकेशन होने की भी संभावना है।
बढ़ता है।